नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूंगी पौष मास रविवार व्रत के विधि के विषय में। आपको पौष मास का रविवार का व्रत कैसे रखना है, क्या विधि है, व्रत में आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, सूर्यदेव जी की आराधना आपको कैसे करनी चाहिए, क्या लाभ मिलने वाला है, आप पौष मास के केवल रविवार का व्रत रख सकते हैं या फिर उससे अधिक व्रत भी आप रख सकते हैं। सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। दोस्तों, पौष मास पूरी तरह से सूर्यदेव भगवान जी को समर्पित है। पौष मास में हमें नियमित रूप से सूर्य आराधना करने से हमारे जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में हमें सफलता प्राप्त होती है। सरकारी नौकरी, किसी भी कार्य क्षेत्र में सफलता, मान सम्मान में वृद्धि, आरोग्यता, सारा कुछ हमें सूर्यदेव जी की पूजा करने से प्राप्त होता है। दोस्तों, यह मास बहुत ही महत्व रखता है हमारे सनातन धर्म में, हमारे ग्रंथों में, हमारे शास्त्रों में सूर्य उपासना को विशेष रूप से महत्व दिया गया है। तो आप सभी लोग पौष मास का रविवार का व्रत अवश्य रखें। आइए सारी विधि जान लेते हैं, किस प्रकार से आपको व्रत रखना है, पूजन अर्चन करना है। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पे यदि आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः जरूर लिखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि पौष मास में कितने रविवार पड़ने वाले हैं। पौष मास में इस वर्ष चार रविवार पड़ेंगे। पहला रविवार इकतीस दिसंबर को पड़ेगा, दूसरा रविवार सात जनवरी को पड़ेगा, तीसरा रविवार चौदह जनवरी को पड़ेगा और चौथा रविवार इक्कीस जनवरी को पड़ने वाला है। पच्चीस जनवरी को पौष मास समाप्त हो जा रहा है। तो इस प्रकार से पूरे चार रविवार पड़ेंगे। अब मैं बात करती हूँ कि क्या आपको केवल चार रविवार रखने चाहिए या फिर आप इससे ज्यादा भी रख सकते हैं। देखिए, ये आपकी शक्ति सामर्थ्य के ऊपर है। बहुत से लोग, बहुत से भक्तजन केवल पौष मास में पड़ने वाले रविवार का व्रत रखते हैं, चाहे चार पड़े या कभी-कभी पांच पड़ जाते हैं। तो आप इस प्रकार से व्रत रख के अंतिम रविवार को आप उद्यापन अर्थात अपने व्रत का समापन कर सकते हैं। अब मैं बात करती हूँ इससे अधिक आपको व्रत रखने की यदि इच्छा है, विशेष मनोकामना के लिए, विशेष इच्छा की पूर्ति के लिए, तो आप पौष रविवार से प्रारंभ करके आप बारह रविवार का व्रत भी रख सकते हैं। चाहे तो आप एक वर्ष रख सकते हैं, चाहे तो आप इससे ज्यादा भी रख सकते हैं। जितने व्रत का आप संकल्प लेंगे वो पहले ही रविवार को आप उतने व्रत का संकल्प आपको ले लेना होगा, चाहे आप केवल चार रविवार का रखें या फिर उससे ज्यादा रखें। तो ये ध्यान रखिए कि पहले ही रविवार का जब आप व्रत उठाएंगे, प्रारंभ करेंगे, तभी आपको उसका संकल्प ले लेना है और जितने रविवार का आप संकल्प लेंगे उतना रविवार आपको पूरा करना चाहिए। आप चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, विद्यार्थी हो, आप कोई भी हो, आप रविवार का व्रत रख सकते हैं, किसी के लिए कोई इसमें बाधा नहीं है। बहुत ही उत्तम, बहुत ही श्रेष्ठ फल को देने वाला यह व्रत माना जाता है। दूसरी बात मैं करूं कि आपकी कुंडली के हिसाब से, आपके ग्रहों के हिसाब से, तो ग्रहों का राजा सूर्यदेव जी को कहा गया है। आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी कुंडली में जब सूर्यदेव की स्थिति बहुत ही मजबूत होती है तो हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती है, हमारी सारी इच्छाएं, मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। सूर्य का बलवान होना बहुत ही आवश्यक होता है। आप धार्मिक रूप से चाहे आप माने या फिर चाहे ज्योतिष के रूप से माने, हर दृष्टि से आपको सूर्य उपासना करनी ही चाहिए। तो इस प्रकार से ये बात हो गई कि सूर्य उपासना से आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होने वाली है। अब आइए मैं बात कर लेती हूँ व्रत की विधि के विषय में। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, पहले ही रविवार से आपको व्रत का संकल्प ले लेना है। रविवार के व्रत के लिए आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना है। सूर्योदय से बहुत ही पहले आपको उठ जाना है, जिससे सूर्योदय होते होते आपकी पूजा संपन्न हो जाए। जब सूर्यदेव की लालिमा व्याप्त होती है उस समय जब आप अर्घ्य देंगे सूर्य भगवान को, उनकी पूजा अर्चना करेंगे, इससे आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। मेरा ये निवेदन है सभी भक्तों से कि आप लोग देरी बिल्कुल ना कीजिएगा, क्योंकि देरी से की हुई सूर्य पूजा आपको उतना लाभ प्रदान नहीं करेगी। सुबह सवेरे आप उठ जाइए। पौष मास में गंगा स्नान करने का बहुत ही अधिक महत्व है। पानी में थोड़ा गंगा जल डालें। यदि आप ताजे पानी से स्नान कर रहे हैं, गर्म पानी से कर रहे हैं तो मत डालें। तो इस तरह से आप हर हर गंगे बोलकर स्नान कर लें। लाल वस्त्र रविवार के दिन आप विशेष रूप से धारण करें। व्रत रख रहे हैं तो लाल वस्त्र धारण करें, नहीं व्रत रख रहे हैं तब भी रविवार के दिन आप लाल वस्त्र धारण करके ही सूर्यदेव जी की पूजा अर्चना करें। अब आप एक तांबे का पात्र लेकर उसमें स्वच्छ जल भरें। उसके बाद उसमें लाल चंदन, रोली, लाल पुष्प, गुड़ इत्यादि आप डालकर सूर्यदेव जी का दर्शन करते हुए यदि आप जल देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। यदि आपको प्रत्यक्ष नहीं दिखाई दे रहे हैं तब आप उनका स्मरण करते हुए ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्याय नमः या फिर गायत्री मंत्र बोलकर आप सूर्यदेव जी को जल अर्पित करें। धीरे धीरे आप जल गिराएं और यदि सूर्य की किरणें छन कर आपकी आंखों तक आ रही हैं तो बहुत ही उत्तम है। इस तरह से करें और सूर्यदेव जी की परिक्रमा करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। आप उसी स्थान पर खड़े होकर सात बार या तीन बार परिक्रमा कर सकते हैं। मंत्र का जप निरंतर आप करते रहें। उसके बाद आप सूर्यदेव जी को धूप प्रज्वलित करें, उन्हें धूप दिखाएं, एक दीपक आप प्रज्वलित करें, आरती करें। यदि आप व्रत रखते हैं तो आरती अवश्य करें। आप कपूर से या दीपक से आप आरती कर सकते हैं। आरती करते समय आप सूर्यदेव जी की आरती बोल सकते हैं, गायत्री मंत्र भी आप बोल सकते हैं। इस प्रकार से आरती करने के बाद अब मैं पूजा की विधि बताने जा रही हूँ। आप अपने घर के मंदिर में सूर्य देव जी की एक प्रतिमा चाहे स्थापित कर लें या फिर चाहे तांबे का सूर्य आपको मिल जाएगा, मार्केट में भी मिल जाएगा, आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। मंगाकर आप सूर्य उपासना कर सकते हैं या फिर आप वैसे ही मानसिक रूप से उनका स्मरण करके भी पूजन अर्चन कर सकते हैं। दूसरी विधि है, यदि आपके छत पर स्थान है, स्वच्छ स्थान है, आप उस स्थान को पानी से धुलकर स्वच्छ कर ले, वहां पर आप एक लाल आसन लगा लें और वहीं पर बैठकर प्रत्यक्ष सूर्यदेव जी का दर्शन करते हुए आप सूर्यदेव जी की पूजा अर्चना कर सकते हैं, उन्हें भोग अर्पित कर सकते हैं, उनकी आरती कर सकते हैं और बैठकर आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं या फिर निरंतर आप गायत्री मंत्र का जप भी कर सकते हैं या फिर ओम ह्रीम सूर्याय नमः उनके बीज मंत्र का जप भी आप कर सकते हैं। इस तरह से आप प्रत्यक्ष सूर्यदेव जी की पूजा करके भी इस व्रत को धारण कर सकते हैं। अब मैं बात करती हूँ कि सूर्यदेव जी की जब आपकी पूजा संपन्न हो जाती है तब आपको किस तरह से व्रत रखना है। आपको पूरे दिन जल, फल इत्यादि पर ही व्रत रखना है, मीठा फलाहार ही आपको करना है, नमक का सेवन आपको भूल कर भी नहीं करना है। शारीरिक स्थिति यदि आपकी नहीं सही है तब भी आप प्रयास करें कि नमक का आप प्रयोग न करें। यदि आप शारीरिक स्थिति आपकी नहीं सही है, व्रत नहीं रख पाते हैं तो आप केवल सूर्य उपासना ही कर लें, व्रत न रखें। लेकिन मैं यही कहूंगी, मेरी यही राय है कि नमक खाकर आप व्रत धारण न करें। विशेष रूप से यह बात आप ध्यान रखें। सूर्य देव जी के व्रत में आप सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं कर सकते हैं। पानी पीने के लिए बहुत से लोग सूर्यास्त के बाद जलपान भी नहीं करते हैं, लेकिन आपकी यदि ऐसी स्थिति नहीं है कि आप पानी के बिना नहीं रह पा रहे हैं तो पानी पी सकते हैं, लेकिन भोजन आपको सूर्यास्त से पहले ही करना होगा। भोजन में आप रोटी गुड़, रोटी दूध इत्यादि का सेवन कर सकते हैं। रविवार के व्रत में विशेष रूप से आप गुड़ का सेवन जरूर करें, क्योंकि जो गुड़ है वो सूर्य का कारक होता है। जल में भी आप गुड़ डालकर समर्पित करें। गुड़ रोटी यदि आप खाते हैं तो ये बहुत ही उत्तम है। वैसे मीठा आप कुछ भी खा सकते हैं, लेकिन गेहूं का विशेष महत्व होता है, इसलिए रोटी या पराठा का प्रयोग आप लोग जरूर करें। और सूर्यदेव जी को आप जब भोग लगाते हैं सुबह तो आप हलवा का भोग लगा सकते हैं या फिर किसी भी मीठी वस्तु का भोग लगा सकते हैं, फल का भोग लगा सकते हैं और संध्या के समय उस प्रसाद को ग्रहण करके आप एक अनाज का सेवन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप रविवार का पूरा व्रत करें और उसके बाद जब आप जितना संकल्प आपका हो जाए, संकल्प समाप्त होने के बाद अंतिम रविवार के दिन आप इस व्रत का उद्यापन करें। दोस्तों, उद्यापन की विधि के विषय में यदि मैं बात करूं तो आप दो तरीके से उद्यापन कर सकते हैं। जब आपका व्रत संकल्प पूरा हो जाए तो आप चाहें तो पंडित जी को बुलाकर उनके कहे के अनुसार, उनके बताए अनुसार सारी व्यवस्था करके आप उद्यापन कर सकते हैं। नहीं तो आप स्वयं यदि उद्यापन करते हैं तो बिल्कुल सरल विधि है।
उद्यापन के दिन आप पूरा दिन व्रत रखेंगे। उसके बाद जिस तरह से आप विधि विधान से प्रत्येक रविवार को पूजा अर्चना करते हैं उसी प्रकार से आप पूजन अर्चन करेंगे। उद्यापन के दिन आप हवन करेंगे, सूक्ष्म हवन, जैसे कि हम घर में प्रत्येक व्रत में उपवास में हम हवन करते हैं, नवरात्रि में करते हैं, उसी प्रकार से आप गाय के उपले पर गुड़ और घी का आप वो आहुति बना लें। उसके बाद आप उसमें थोड़ा सा हवन सामग्री मिला लें और आप सूर्य देव जी के मंत्रों का जप करते हुए आहुति देकर आप हवन कर सकते हैं, सूक्ष्म हवन कर सकते हैं, या फिर पंडित जी को बुला के करवाते हैं तो ये बहुत ही उत्तम है। हवन करने के बाद आप दान निकालेंगे, जो कि आप सभी व्रत के उद्यापन में, पारण में दान का विशेष महत्व होता है। तो विशेषकर रविवार व्रत की मैं बात करूं तो इसमें गेहूं का दान, गुड़ का दान, तांबे के पात्र का दान, लाल वस्त्र का दान, लाल फलों का दान, ये सारे दान बहुत ही महत्व रखते हैं। घी का दान, दान की तो कोई सीमा नहीं है, लेकिन सूर्य के जो कारक वस्तु हैं, जो सूर्य से संबंधित वस्तुएं हैं, उनका दान आपको विशेष रूप से करना चाहिए। जैसे कि अन्न दान जब हम करते हैं तो ज्यादातर हम चावल का दान करते हैं, लेकिन आपको रविवार के व्रत में गेहूं का दान करना है, क्योंकि गेहूं है वो सूर्य का कारक है, चावल है वो चंद्रमा का कारक है। तो आपको इस व्रत में चावल दान नहीं करना है, गेहूं दान करना है, गुड़ दान करना है, जो कि मैंने सारी वस्तुएं आपको बता दी हैं। कितना दान करना है ये आपकी शक्ति के ऊपर है, सामर्थ्य के ऊपर है। आप इस दिन ब्राह्मण को भोजन भी करा सकते हैं। इसी तरह से मीठा भोजन आप कराएं तो बहुत ही अच्छी बात है। वस्त्र का दान आप कर सकते हैं, गर्म कपड़ों का दान कर सकते हैं, ठंड का मौसम है, गौ माता को भोजन करा सकते हैं। मतलब कहने का, जिस प्रकार से हम पारण उद्यापन में सारा कुछ करते हैं, उस तरह से अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार पूरी श्रद्धा से आप इस तरह से उद्यापन कर सकते हैं। भगवान सूर्यदेव जी से अपनी मनोकामना कहते हुए, अपनी त्रुटियों की क्षमा मांगते हुए आप इस तरह से उद्यापन करें और अपने व्रत को आप संपूर्ण करें। जहां तक सूक्ष्म हवन की बात है, आप प्रत्येक रविवार को वहीं पर बैठकर जहां आप सूर्यदेव जी की पूजा कर रहे हैं, यदि आप प्रत्यक्ष पूजा कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, वहीं पर आप वहीं पर आप प्रत्येक रविवार को सूक्ष्म हवन यदि कर देते हैं तो इससे आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और ये बहुत ही अच्छी बात है। अपने घर में हमें कभी कभी सूक्ष्म हवन अवश्य ही करना चाहिए। प्रत्येक तिथियों पर जो विशेष तिथियां आती हैं हमें सूक्ष्म हवन अवश्य करना चाहिए। यदि हम कोई भी व्रत उपवास रखते हैं तो उस दिन भी हमें सूक्ष्म हवन अवश्य करना चाहिए। तो इस तरह से आप करके पूरा रविवार का व्रत आप धारण कर सकते हैं। रविवार का व्रत दोस्तों कितना लाभ आपको पहुंचाने वाला है, चाहे आप शारीरिक दृष्टि से, चाहे धार्मिक दृष्टि से, चाहे ज्योतिष के दृष्टि से, हर प्रकार से आपको लाभ मिलने वाला है इस व्रत से। आप सूर्य देव जी को और भी ज्यादा बलवान करने के लिए, मजबूत करने के लिए आप हमेशा अपने पिता का आदर करें, उनका सम्मान करें, उनकी सेवा करें। आप उनको किसी भी प्रकार का कष्ट न पहुंचाएं, आपके द्वारा उनको किसी भी प्रकार का कष्ट न हो। जब आपसे पिता प्रसन्न होंगे तो आपकी कुंडली में आपके सूर्य की स्थिति और भी ज्यादा मजबूत होगी।
तो पूजा अर्चना करने के साथ साथ ये बात आप जरूर ध्यान रखें, यदि आप अपने पिता का सम्मान नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने सूर्य को कमजोर बना रहे हैं दोस्तों। तो पूजा से उतना लाभ आपको प्राप्त नहीं होने वाला है। तो पिता का सम्मान, माता का सम्मान तो वैसे भी हमें करना चाहिए। तो ये चीज मैंने बता दिया कि आप लोग इस बात का भी ध्यान रखें। इसी विधि से आप लोग रविवार का व्रत रखें। मैंने डेट भी बता दिया है, आगे भी आप रख सकते हैं और चाहें तो पौष मास में ही केवल रविवार का व्रत आप रख सकते हैं। इसके बाद भी कोई प्रश्न रह गया हो मुझसे तो आप लोग पूछ सकते हैं, मैं तुरंत उस प्रश्न का उत्तर दूंगी आपको। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय, हर हर महादेव।